नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं आयुष्मान भव, मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. दिनांक 7 अगस्त को पैदा हुए लोगों के लिए पूरे वर्ष का हाल लेकर के उपस्थित हूं। शिक्षा, व्यापार, प्राइवेट सेक्टर, सरकारी क्षेत्र, दाम्पत्य जीवन, प्रेम जीवन, स्वास्थ्य, सब कुछ एक जगह हम आपको बताते हैं। इसे ही वर्षफल कहा जाता है। अर्थात जिस दिन आपकी जन्म तारीख है आंग्ल कैलेंडर के अनुसार, उस दिन सूर्योदय के समय कितने डिग्री का लग्न था और बाकी के ग्रह कहाँ-कहाँ बैठे हैं, उन ग्रहों का आपके लग्न, लग्न कुंडली के आधार पर क्या तालमेल है, उसी पर पूरे साल का हाल निर्धारित होता है। तो सबसे पहले तो बधाई 7 अगस्त को पैदा हुए हमारे समस्त मित्रों को। बधाई उन मित्रों को भी जो 7 अगस्त को अपनी मैरिज एनिवर्सरी सेलिब्रेट करते हैं। आइए बढ़ते हैं आगे, बताते हैं सबसे पहले 7 अगस्त को पैदा हुए लोगों की शिक्षा के विषय में। पढ़ाई लिखाई के लिए कुछ अच्छे अवसर आपको मिलने जा रहे हैं। शिक्षा में किसी तरह का दोष नहीं आएगा। शिक्षा क्षेत्र में कुछ विशेष तालमेल बैठेगा। शिक्षा क्षेत्र की स्थिति कुछ बड़े पैमाने पर होगी। शिक्षा क्षेत्र में कुछ परिस्थितियां बहुत सकारात्मक होंगी। व्यापार की स्थिति, शिक्षा क्षेत्र में एक और चीज़ है कि जैसे बोर्ड का एग्ज़ाम आएगा तो उसमें आपका परफॉर्मेंस थोड़ा सा एवरेज हो जाएगा। अभी आप तेज हैं। दिसंबर, जनवरी, नवंबर, मार्च स्वास्थ्य में दिक्कत, अप्रैल मई नई जगह एडमिशन के लिए उपयुक्त है। जून के बाद कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है। जुलाई अगस्त बाहर जाकर के आप शिक्षा ग्रहण कर सकते हैं, विदेश या स्वदेश में ही अन्य शहर में। व्यापारिक दृष्टिकोण से देखा जाए तो थोड़ा सा आपको परेशान होने का मैं कहूँगा कि समय आ सकता है। फंस जाएगा पैसा, कहीं निवेश उलझा देगा। कुछ अचानक तनाव और दोष बढ़ सकता है। मानसिक रूप से कुछ परेशानी आएगी। व्यापारिक दृष्टिकोण से पार्टनरशिप दिसंबर, फरवरी, मई में टूट सकती है। धन का निवेश सोच समझकर करना होगा। दिनांक 7 अगस्त को पैदा हुए लोगों के लिए प्राइवेट सेक्टर की स्थिति अगर देखी जाए तो बड़ी अनुकूल है।
प्राइवेट सेक्टर में मकान का सुख, वाहन का सुख इस वर्ष कन्फर्म मानिए। यह आपके किसी मित्र की मदद से संभव होगा। प्राइवेट सेक्टर वाले जो 7 अगस्त को पैदा हुए हैं उनके लिए कुछ मानसिक शांति का भी अवसर प्राप्त होगा। आप पर लोगों का भरोसा बढ़ेगा और सब कुछ बहुत सकारात्मक रहेगा। कोई बड़ा काम आपके हाथ से संपन्न होने जा रहा है, वह आप तत्क्षण ओके कर सकते हैं। सरकारी क्षेत्र मकान का सुख मिलेगा, प्रमोशन के चांसेस हैं अक्टूबर नवंबर में। दिसंबर जनवरी कोई दोस्त बहुत अच्छी पैरवी करेगा, प्रमोट होने के साथ स्थानांतरण अर्थात ट्रांसफ़र भी हो सकता है। परिवार के करीब आने का अवसर मिलेगा, शुभता की वृद्धि होगी, बॉस प्रसन्न रहेंगे। मार्च अप्रैल में बॉस चेंज हो सकते हैं। अक्टूबर दिसंबर के बीच कुछ लंबी यात्राएं ऑफिस की तरफ से आपको करनी पड़ सकती हैं। दाम्पत्य जीवन दिनांक 7 अगस्त को पैदा हुए लोगों के लिए एक तरह का अवसर देगा। दाम्पत्य जीवन में कोई दिक्कत नहीं आएगी। दाम्पत्य जीवन का प्रभाव कुछ बहुत सकारात्मक भी होने जा रहा है। दाम्पत्य जीवन के लिए आप पर एक बहुत उन्नतिशीलता का भी प्रभाव पड़ेगा। दाम्पत्य जीवन में कोई विशेष दिक्कत नहीं आएगी। संतान का सुख सितंबर, मार्च, जून, अगस्त। कोर्ट कचहरी से मुक्ति और छुटकारा फरवरी, जून, अगस्त। Love life थोड़ा सा टेढ़ा समय है, सितंबर में ही खतरा दिखाई देता है। अक्टूबर ठीक जाएगा, अक्टूबर में परेशानियां नहीं आएंगी। नवंबर दिसंबर प्रेम संबंधों में प्रगाढ़ता रहेगी, घूमने टहलने के कार्यक्रम बनेंगे, कुछ परिस्थितियां बहुत अनुकूल होंगी। एक और चीज है कि लव लाइफ में जनवरी से और मार्च के बीच में कोई ना कोई इंगेजमेंट दिख रहा है अगर आप अकेले हैं। स्वास्थ्य के मामले में आंख, पेट और अक्टूबर नवंबर के बाद हड्डियों की समस्या। किडनी लीवर वाले जो पहले से बीमार हैं वो फरवरी के बाद सावधान रहें। कोई आप पर एक्सीडेंट वगैरह भी संभव लग रहा है। जनवरी, अप्रैल, मई का लास्ट और जुलाई का मिड। प्रयोग के तौर पर 3 बच्चों को पाठ्य पुस्तक और 2 पीपल के पौधे कहीं पब्लिक प्लेस पे लगा दीजिए। ये छोटा सा उपाय आपके लिए है। जिनकी आज शादी की सालगिरह है, किसी कन्या की शादी में मदद करके 2 बच्चों को शिक्षित कर दीजिएगा। ये आपके लिए प्रयोग है।
छोटा छोटा ये प्रयोग आपके लिए एक अलग तरह का आवरण तैयार कर देगा। अगर आपका जन्म हुआ है 7 अगस्त को तो आप सुरक्षित रहेंगे पूरे साल। ये हम वर्षफल बताते हैं। जो भी आपके दोस्त यार मित्र हों जिनकी आज शादी की सालगिरह है या जिनका आज विवाह है, रिश्तेदार हो, उनको आप ये वीडियो ज़रूर शेयर करिए या कमेंट बॉक्स में आप उनका नाम, फेसबुक नाम, जो भी उनका आईडी है वो टैग कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much आपके इस प्यार के लिए। दिनांक 11 से 17 सितंबर गया जी में आपके लिए आपके स्वजन जो पितर बन चुके हैं उनके लिए पिंडदान की व्यवस्था की जा रही है। अधिक और पूरी जानकारी के लिए जो नंबर आपके सामने फ्लैश हो रहे हैं उन पर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। नमस्कार, श्री राधे।